हाई फ्रेंज वेर्कम टू डियाई वाई क्राफ्टी सिल्विया चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए तो फ्रेंज आज मैं आपके साथ एक ऐसा आइडिया शेयर करने वाली हूँ जिसमें कि आपको कोई पैसे पेह नहीं करने हैं और एकदम फ्री ओफ कोष्ट यह आइडिया मैं आप सब के लिए लेके आई हूँ तो फ्रेंज वीडियो को आप पूरा जरूर देखिएगा तो सबसे पहले तो हमें इस तरह का कोई भी पूराना टावल ले लेना है और इस तरह से इसको फोल्ड करके हम रख लेंगे अभी हमें इसकी मार्किंग करनी है तो इसकी लेंथ हमें लेनी है 28 इंच हाफ इंच हमें एड कर लेंगे इसमें फोल्ड करने के लिए तो इस तरह से 28 इंच हमें इसकी लेंद ले लेनी है और विर्थ लेनी है हमें 25 इंच तो इस तरह से रखने के बाद हमें इसकी कटिंग कर लेनी है तो इस तरह से हमें इसकी कटिंग कर लेनी है और एक पीस को हम साइड में रख देंगे अभी हमें इस पीस को फॉल्ड करके इस तरह से रख लेना है और शाड़े 6 इंच पे हमें उपर निशान लगा लेना है अभी हमें इस तरह से इंच टेप को रखते हुए 10 इंच पे निशान लगाएंगे अभी हमें इंच टेप को इस तरह से तिर्चा रखना है और सीधे हमें लाइनी इस तरह से बना लेनी है इस तरह से लाइन बनाने के बाद हमें इसकी कटिंग करनी है तो ये cutting हमारी हो गई है और side में से इस तरह हम बाद में fold कर देंगे तो इस तरह से मैंने पुरानी जिन से ये pocket कट कर लिया है और इस तरह की strip हमें cut कर लेनी है अभी हमारा जो man piece है उसको हम इस तरह से रखेंगे और जो ये strip है इसको हम इसमें इस तरह से attach कर लेंगे तो इस तरह से हमने इसको attach कर लिया है तो next हमें इस तरह की strip लेनी है और आभी हमें इसकी marking कर लेनी है तो 25 inch हमें इसकी length लेनी है और 2 inch हमें इसकी width लेनी है तो ये layer है इसको हमें इसमें attach करना है तो इस layer को हम अंदर की side fold करते हुए इसमें stitch लगा लेंगे तो इस तरह से हमने इसको stitch लगा के तयार कर लिया है अभी हमारा जो ये man fabric है इसमें हम उपर इसको इस तरह से attach कर लेंगे तो इस strip को हमने attach कर लिया है अभी हमें side में भी तरह से हिनgtrip को attach करना है तो दोनों side हमने strip को attach कर लिया है तो अभी हमें marking करनी है ओपर से इस तरह से से dispatch को रखेंगे और हमें 10 inch पे निशान लगा लेना है निशान लगाने के बाद जो पॉकिट है हमारा उसको हमें अटेच करना है तो इस तरह से पॉकिट को रखेंगे और इस तरह से फोल्ड करते हुए सीधे इस्टिच लगा लेंगे तो इस तरह से ये pocket अमारा attach हो गया है तो अभी हमें इसको इस तरह से दोनों side fold करके stitch लगा लेना है तो इस तरह से दोनों side हमने इस पे stitch लगा लिये तो अभी हमें दोनों side ये strip को attach करना है तो दोनों side नमारे जो strip है वो हमने attach कर लिये तो फ्रेंट्स ये फ्री का एडिया आपको कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताईएगा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शियर कर दीजिएगा और इसी तरह की वेश्ट मटेयर पर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लीज तो ही कर तूकरी भीडूने कि भीडियो वीडियो वीडियो के षवचियो वीडियो को